सर, CUT 2023 का form start हुआ और उसके बाद में students का सबसे ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं कि सर, 3 और 4 domain लेने का क्या फायदा है अगर हम लोग 3 domain लेते हैं, 4 domain लेते हैं, तो क्या benefit है, क्या उसका नुकसान है, तो सारी चीजों को मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ और एक है मेरे पास B, A और B हैं, इसने क्या किया, CUT का exam दिया, और CUT के exam के अंदर इसने सबसे पहले select किये 3 domains और इसके बाद में एक जो बच्चा है B, जिसने क्या किया, select किया CUT के अंदर 4 domains को, तो अब इसका benefit क्या होगा, उसको समझने की कोशिश करते हैं मान लिजे, आप लोगों ने ये domain तो select कर लिया, अभी CUT का paper आप लोगों देने के लिए जा रहे हो, और CUT का paper आप लोगों ने दे दिया अभी तक ये नहीं है, colleges के अंदर इसका benefit है, वो अभी हम लोगों को रुकना है थोड़ा सा जानने के लिए तो सबसे पहले देखिए, A और B ने इसको कर लिया, अब A वाला बच्चा जिसने 3 domains लिया, इसने क्या किया, physics लिया, chemistry लिया, और math को ले लिया इसके अंदर, इसने CUT paper देने पर इसके marks आ गए है, इसमें 180, और यहाँ पर इसके marks आए है, 180, और इसके अंदर, math के अंदर मान लिजए, इसके आए है, only 90 marks तीनों marks हो गया, यह marks इसके आ गए है, अब आप बात करता हूँ, मैं B टाइप का student है, जिसने क्या किया है, four domains लिया है, और four domains कौन सा लिया है, physics लिया है, chemistry लिया है, math लिया है, और साथ ही ले लिया है, physical education, इसने यहाँ पर ले लिया है, ठीके बेटा, physical education ले लिया है, physics में मैं इसके आगे, मान लिजी, 160, यहाँ पर आगे, इसके 180, math में आगे, इसके 100, और साथ ही में physical education में आगे, इसके 180, अब बताइए, कौन सा student सबसे ज़्यादा, अच्छा हुआ, कि बोला सर, यहाँ पर three domains जिसने लिया है, तो वो lack कर गया math के अंदर, लेकिन यहाँ पर एक मैं अगर सबसे बड़ी जो Delhi University है, जिसके लिए सबसे ज़्यादा students अपलाई करते हैं, तो वहाँ की मैं बात करता हूँ, तो Delhi University के अंदर क्या होता है, कि सर, वहाँ पर जितने भी domains आप लोगों ने दिये हूँ, लेकिन वो क्या करते हैं, best of three के marks को ले लेते हैं, जैसे मान करो, तो B1 के अंदर आते हैं, और ये आता है B2 के अंदर, किसके अंदर आता है बिटा, B2 के अंदर आप लोगों का आता है, तो Delhi University क्या करती है, वह लेती है best of three, best of three का मतलब क्या हुआ, अब ये student है, इसने तीन ही दिये हैं, domains के अंदर, तो इसका कितना हुआ, sir, 180 plus 180, तो ये क्या हुआ कि, sir, जब हमारे marks इसके एक merit बनेगी, तो merit के अंदर क्या हुआ, इसके तीनो domains के marks count होंगे, और वैसे ही क्या होगा, कि ये जो B2 वाला student है, इसके best of three domains का क्या होंगे, marks यहां पर count होंगे, यानि कि, sir, ये हो गया 180, 160, 180, और साथ ही मैं माल लीजे, physical situation है, तो यानि कि 180, तो इसके marks यह होगे, इसकी merit जो decide होगी, डेल उनिवर्सिटी के अंदर, तो वो होगी best of three से, 160, 180, 180, 180 से, अब benefit किसको ज़्यादा हुआ, बोला सर, इसको हुआ, क्योंकि हमारा हो सकता है, physics, chemistry, math दे रहे हो, या फिर आप लोग history, political, science, ये जोग्राफी दे रहे ह क्योंकि कोई ना कोई ऐसा student होता है, जिसका एक weaker section होता है, कोई ऐसा student होते है, जिनके तीनों के तीनों चीज अच्छी होती है, तो भाई, इसी चीज के लिए हम लोग आप से बोलते हैं, कि आप लोग को अपने domains को बढ़ा लेना चाहिए, domains को increase कर देना चाहिए, जिससे क् paper खराब भी हो जाता है, तो भी आप लोग eligible होगे, और easily क्या कर पाऊगे, अपने merit list जो आप लोग की बनती है, उस university की तरफ से, उसके अंदर maximum marks की तरफ आप लोग जा पाऊगे, तो ये funda होता है domains में 3 और 4 का, जैसे आप लोग को मैं Delhi University की बात करूँ तो देखिए, इनक उसको 27 ना बोलके, by forget करती है, 18 प्लस 9 के अंदर, और वो clear cut कहती है कि यार कम से कम आप लोगों के 2 subjects जो है, वो B1 से होने चाहिए, एनि कोई सभी हो, और B2 से आप लोगों का, B2 या B1 से आप लोगों का एक subject होना चाहिए, इस तरीके से वो क्या करती है, आप लोगों का marks क को लेकि आती है, यानि किस्तर overall कितना होना चाहिए, तीन domain आप लोगों के पास होनी है, अगर आप लोगों ने 4 domain ले लिए तो best of 3 आप लोगों का आएगा, और best of 3 पर आप लोगों को एक extra is मिल जाएगा, तो इसलिए जितना ज्यादा हो सकें, उतना domains आप लोगों को लेन से ले सकते हो, यानि कि अगर मैं best combinations की बात करूँ, तो वो आप लोगों के लिए हो सकता है, एक या दो language तो आप लोगों को लेनी ही लेनी है, ऐसा नहीं है कि सर मैं language नहीं लूँगा, तो language नहीं लोगे ना बेटा जी, तो आप लोग डेली उनिवर्सिटी की list है, उससे ब यानि कि सर सीधा सीधा कितना हुआ, एक और यहां से चार लेता हूँ, तो पांच और एक छे, और यहां से दो language ले लेता हूँ, तो दो प्लस चार प्लस एक, यानि कि सर सेवन मेरा होता है, तो इससे आप लोगों को एक extra is मिल जाएगा, जब आप लोग मैरिट लिस्ट के अंदर आप लोग का number count होगा, तो इससे आप लोग को benefit है, कोई नुकसान नहीं है अगर ज़्यादा domains आप लोग लेते हो, लेकिन ध्यान रखे है Delhi University के लिए domains वही लीजिएगा जल्दी, क्योंकि जो आप लोगों ने पढ़ रखे हो, ऐसा नहीं किसर कुछ अलगी ले रहे तो आप लोग अगर चाहो, तो अड्ड़ 24-7 आप लोग के लिए अल्रेडी preparation करा रहा है, तो easily आप लोग क्या कर पाओगे, हमारे जो premium courses है, उसके अंदर participate कर पाओगे, उसके लिए आप लोग को सिर्फ एक काम करना है, कि आप लोग को Google के ओपर जाना है, और Google पे जाने के साथ ही आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे टाइप करना है Udda 24-7, Udda 24-7 टाइप करोगे, तो यहाँ पे आप लोग को क्लिक कर देना है, देन आप लोग का यह होता है, all courses, all courses पे आप लोग को जाना है, under great पे, और जैसे ही आप लोग इस पे जाओगे तो C.U.T. पे जादव mark को gain किया था percentile के अंदर तो भाई आप लोगों को भी आज से जुट जाना है जिससे आप लोग की सपनों की university उसके अंदर आप लोग पहुंच पाओ इसके लिए आप लोगो को किसी पर भी click कर दिना है science in-sarts commerce पे तो मैं बोलता हूँ अगर आप लोग आट्स के ओ तो आट्स पर क्लिक कर दिना है और देन आप लोगो के जितने भी हमारे latest बैच जाते हैं वो यहां पे मिल जाते हैं और आप लोगो को क्या करना है simply उस बैच पर आप को click करना है और देन आप लोगो को नीचे scroll down करना है और यहां पर buy now पर click करोगे तो यहां पर coupon code आप लोगो का apply करना है और coupon code क्या है बेटा वह बहुत important है वह है Y485 यह अड़ा के अंदर सबसे ज़्यादा discount देने वाला code है तो इसको apply करेए और अपनी guidance के अंदर आएगा वह easily आगे बढ़ जाएगा तो जुड़े रही हमारे साथ अड़ 24-7 CUT चैनल पर मैं के जिंदर शर्मा तही दिल से आप लोगों का शुक्रियादा करता हूं thank you and bye bye to all और मेरे भाई एक चीज़ के साथ बोलूँगा कि हो चुका आगाज रणका युक बदलने की तयारी CUT के अंदर टॉप वही करेगा जो करेगा मैनत बहुत सारी और एक अच्छी guidance के साथ आगे भड़ेगा thank you so much and bye bye to all